अस्सलाम वालेकुम students, how are you all? I hope all of you will fine. Students, पहले हमने जब ऑनलाइन क्लासेस करे थे तो हमने यूनिट नंबर सिक्स स्टार्ट किया था, आप लोगों को याद होगा, ठीक है। इसका हमने वर्क वाला टॉपिक भी कर लिया था, ठीक है। ये मैंने आपको एग्जांपल भी करवा दी थी, ये एग्जांपल सिक्स पॉइंट वन, ठीक है। एनर्जी भी हमने कर लिया था, काइनेटिक एनर्जी कर लिया था, ठीक है। इसकी ये डेरिवेशन हो गई थी, एग्जांपल सिक्स पॉइंट टू भी हो गई थी। हमने अब Potential Energy से स्टार्ट करना है, ठीक है। अच्छा जी, Potential Energy क्या होती है? The energy possessed by a body due to its position is known as potential energy, ठीक है। जैसे हमने पहले देखा था कि काइनेटिक एनर्जी क्या था, energy possessed by a body due to its motion is called kinetic energy. Motion की वजह से जो एनर्जी होती है वो क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है। Potential Energy क्या है, ड्यू टू पोजीशन, ठीक है। पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है जो बॉडी में ऑक्यूपाई करती है, ठीक है, वो आपके पास क्या होती है, Potential Energy होती है, ठीक है। Let's suppose बच्चों, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि हमारे पास एक क्या है, एक एप्पल जो है वो ट्री पे लगा हुआ है, ठीक है। लेकिन वो क्या करता है कि उस जब तक वो ट्री पे लगा है, ठीक है, let's suppose हमारे ये ट्री पे है, ठीक है, ये तो यहाँ पे क्या रेस्ट की कंडीशन में है। जै-, जैसे ही वो एप्पल फॉल करता है, नीचे गिरता है, ठीक है, जब इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करती है और ये एप्पल नीचे गिरा तो इसने मीन्स कि देखो इस पर कोई ना कोई फोर्स लगी, ठीक है, और ये पहले यहाँ पे था, यहाँ से यहाँ तक इसने डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, मतलब फोर्स लगी और कोई ना कोई इसने डिस्टेंस कवर किया, it means इसने क्या किया, वर्क डन किया, ठीक है। तो ये जो वर्क डन करता है ना, ठीक है, ये, ये किस वजह से करता है, Potential Energy की वजह से करता है। इसकी बॉडी के अंदर जो एप्पल जब रेस्ट में था तब भी इसके अंदर एनर्जी थी, ठीक है, बट वो रेस्ट की कंडीशन में था। जैसे ही इस पे कोई, इस पे ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगी, ठीक है, इसने इसको डाउनवर्ड डायरेक्शन में खींचा, ठीक है, एप्पल नीचे गिरा के, तो मीन इस पर कोई ना कोई फोर्स भी लग रही है जो ग्रेविटेशनल फोर्स है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और इसने डिस्टेंस भी कवर किया, it mean इसने वर्क डन किया है, ठीक है, एप्पल ने। तो ये जो वर्क डन होगा वो किस वजह से होगा, ड्यू टू Potential Energy। और ये Potential Energy क्या थी, ये हाइट की वजह से थी, ठीक है, इसके अंदर कि ये हाइट की वजह से या पोजीशन की वजह से जो इसमें एनर्जी थी वो क्या थी, Potential Energy थी, ठीक है। ये फर्स्ट पैराग्राफ में ये इसकी एग्जाम्पल ली हुई है कि एप्पल जो था वो जब रेस्ट की स्टेट में था तो वो उसने कोई वर्क डन नहीं था, ठीक है। जैसे ही वो फॉल किया उसने वर्क डन किया तो it means कि उसने अपनी पोजीशन चेंज की, ठीक है, और उस पोजीशन की वजह से उसमें कौन सी एनर्जी थी, Potential Energy थी, ठीक है। सेकंड एग्जांपल देखें, stored water possesses potential energy due to height, ठीक है। अब ये जो वाटर, let's suppose हमारे पास बच्चों ये जो टैंकियाँ होती हैं, ठीक है, जो हमारे घरों की छतों पे टैंकियाँ लगी हैं उसमें वाटर स्टोर होता है, ये हाइट, हाइट होती है ना, ठीक है, इस तो मतलब ये पोजीशन की वजह से जो इसमें एनर्जी, हाइट की वजह से एनर्जी है, वो इस, इसमें कौन सी एनर्जी होगी, Potential Energy होगी, ठीक है। A hammer raised up to some height has the ability to do work because it possesses potential energy, ठीक है। अब ये देखें हैमर, अब ये देखो जैसे ये, ये आपने जैसे इसको ऊपर उठाया हुआ है, ठीक है, let's suppose मैं कहती हूँ ये ना, आपने इसको ऊपर उठाया, ठीक है, ये कोई ना कोई हाइट की वजह से, ये देखें जैसे एग्जांपल बताई हुई है, ठीक है, हाइट है, ठीक है, इस हाइट की वजह से इसमें जो एनर्जी है वो क्या है, Potential Energy इसमें इसके अंदर स्टोर्ड है, ठीक है।
अच्छा जी, नेक्स्ट आपके पास एग्जांपल क्या है, a stretched bow has potential energy due to its stretched position. When release the stored energy of the bow pushes the arrow out of it. The energy present in the stretched bow is called elastic potential energy. अब ये देखो, ये देखें, ये जो बो है, ठीक है, जैसे ही आपने इसको स्ट्रेच कंडीशन में, ये देखें इस तरह स्ट्रेच की कंडीशन में, तो इसके अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो कौन सी है, Potential Energy है, ठीक है। जैसे आप इसको रिलीज करते हो ना, ठीक है, इसको आप छोड़ते हो तो ये बो आगे की तरफ मूव करता है, ठीक है। इसमें मतलब कौन सी एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, इलास्टिक Potential Energy जो इसके अंदर स्टोर थी वो क्या करती है, आगे की तरफ मूव करती है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बच्चों आपके पास देखें, let let a body of mass m be raised up through height h from the ground, ठीक है। लेट सपोज आप कहते हो कोई ना कोई बॉडी है, उसका मास m है, ठीक है, उसको लेट हैमर की एग्जांपल ले लो, ठीक है, बॉडी इसका मास m है, इसको आपने हाइट किसी ना किसी हाइट पे आपने इसको ऊपर उठाया है, ठीक है। The body will acquire potential energy equal to work done in lifting it to the height h, ठीक है। मतलब Potential Energy जो होगी वो किसके इक्वल होगी, फोर्स मल्टीप्लाइड बाय हाइट, ठीक है। अब आपके पास फोर्स क्या है, जो फोर्स है वो किसके इक्वल है, आप इस पे वेट के इक्वल है, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हाइट। तो वेट के आपको पता है किसके इक्वल होता है, W is equal to M G, ठीक है। तो वैल्यू से इसमें पुट करें एम जी एच आ जाएगा। देखें potential energy is equal to W into H M G H, ठीक है। ये आपके पास किसका फार्मूला है, Potential Energy का फार्मूला है। Thus, the potential energy possessed by the body at height h with respect to the ground is mgh and is equal to the work done in lifting it to the height h. ठीक है, कि मतलब जो Potential Energy है वो किसके इक्वल होगी, वो वेट मल्टीप्लाइड बाय हाइट के, मतलब जितना उसका वेट है मल्टीप्लाइड बाय जितनी हाइट है वो उसके इक्वल होगी Potential Energy के। और ये पूरी जो वैल्यू है Potential Energy इसको क्या कहोगे, वर्क डन के इक्वल होगी, ठीक है। ये वैल्यू ना एम जी एच, इसको आप वर्क डन भी कह सकते हो। Potential Energy जो होगा वो किसके इक्वल है, वर्क डन के इक्वल होगा, ठीक है।